Hey guys, कैसे हूँ आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे. YouTube पर एक new update देखने को मिल रहा है. Update क्या है? जैसे अपला YouTube, आप लोग open करते होंगे and homepage को इस तरीके से slide करते होंगे, तो तो तीन वीडियो के बाद आपको यहाँ पर यह वाला option देखने को मिलता होगा Cannot decide what to watch यह वाला option आता है Try a new way to discover videos अब यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलता है play something जैसे आप लोग इस play something वाले option पर click करते हो तो आपके सामने जो movie बेगरा होता है या फिर आपके सामने long video होता है वो open हो जाता है open कैसे होता है तो वो short के रूप में open होता होगा तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि यह जो long video है वो shorts की तरह यहाँ पर open हो जा रहा है इससे आप लोग क्या समझते हैं कि YouTube एक update लेकर आ रहा है और इस update को चेक कर रहा है कि यह update अभी हमारी YouTube पर कैसे काम करेगा इसलिए यहाँ पर यह वाला update देखने को मिल रहा है इससे क्या होगा कि shorts के कारण long video कौम चल रहा है अब आदमी shorts को ज़्यादा देखना पसंद करते हैं long video उतना देखते नहीं है इससे क्या होगा कि जो shorts वीडियो देखते हैं उनके सामें long video आएगा तो long video पर views and likes बगएरा बढ़ जाएगा और इस तरीके से वो long video भी देख पाएंगे shorts के तरह यहाँ पर देख सकते हो homepage पर ही आपको यह देखने को मिल रहा होगा और 9 की shorts में आपको यह देखने को मिल रहा है जैसे आप लोग movie वगएरा को भगा कर देखते हो यहाँ पर भी उस तरीके से long video को यहाँ पर भगा कर इसको देख सकते हो तो यहीं update है और YouTube पर जो आपको यह वाला interface दीख रहा इसका यहीं मतलब होता है जब आप लोग इस पर click करते हो तो आपके सामें long video चलने लगता है अगर आप लोगों में यह वाला interface अभी तक सोन नहीं किया है तो आपको क्या करना है जाना है प्ले स्टोर में प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर YouTube सर्च कर लेना है अपने YouTube को यहाँ से अपडेट कर लेना है जैसे आप लोग अपने YouTube अपडेट कर लोगे उसके बाद आप लोग भी अपने YouTube पे home page पे जाओगे दो तीन वीडियो स्क्रॉल करोगे तो आपको यह वाला interface नीचे देखने को मिल जाएगा आप लोग मुझे कोमेंट करके चरूर बताना वीडियो अच्छी लगे होगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेज चरूर करना